आज के वीडियो में हम बात करेंगे एंजियोप्लास्टी क्या होता है, हार्ट में छल्ला कैसे डाला जाता है, एंजियोग्राफी और एंजियोप्लास्टी में क्या अंतर होता है, एंजियोग्राफी कब की जाती है, एंजियोप्लास्टी करने में कितने रुपए लगते हैं, कितना खर्चा आता है। सरल भाषा में मैं बताना चाहूँ, हमारे हार्ट को भी काम करने के लिए ब्लड सप्लाई चाहिए जिससे न्यूट्रिशन प्राप्त कर सके। अब हमारे हार्ट को ब्लड सप्लाई कोरोनरी आर्टरीज करते हैं। यदि इन कोरोनरी आर्टरीज में कोई ब्लॉकेज आ जाए या रुकावट हो जाए, जो ये आर्टरीज हैं यदि ये पिचक जाएं, जैसे पानी का पाइप पिचक जाता है, आगे पानी जा नहीं पाए, वैसे ही आगे ब्लड सप्लाई नहीं पहुंच पा रही हमारे हार्ट को, उस वजह से heart attack आ सकता है या आ जाता है। ऐसी कंडीशन में हमें treatment के तौर पर एंजियोप्लास्टी की जाती है और इसकी जांच के लिए एंजियोग्राफी की जाती है। जो आर्टरी है उसकी एंजियोप्लास्टी एक ऐसी सर्जिकल प्रक्रिया है जो आमतौर पर हार्ट की धमनियों को खोलने के लिए यानी ब्लॉकेज को खोलने के लिए किया जाता है। हार्ट में रक्त अच्छे से प्रवाह नहीं हो रहा है या किसी तरह का ब्लॉकेज है तो ऐसी कंडीशन में एंजियोप्लास्टी सर्जरी की जाती है। छोटी सी धातु का एक ट्यूब होती है या एक छल्ला होता है जिसको जहाँ से ब्लॉकेज है उस ब्लॉकेज की जगह रख दिया जाता है जिससे आगे की ब्लड सप्लाई हो सके। ये प्रोसीजर मात्र 30 मिनट से लेके एक घंटे के अंदर कंप्लीट हो जाता है और लगभग मरीज को एक दिन में छुट्टी भी मिल जाती है हॉस्पिटल से। अब एंजियोप्लास्टी कब की जाती है? तो एंजियोग्राफी के माध्यम से क्या किया जाता है कि हमारे हाथ या पैर की जो नस होती है उसके माध्यम से एक कैमरा डाला जाता है और हार्ट में जाके देखा जाता है कि ब्लॉकेज कहाँ है, रुकावट कहाँ है आगे की ब्लड सप्लाई, या कितना ब्लॉकेज है, साठ परसेंट से ज़्यादा तो ब्लॉकेज नहीं है, एक से अधिक ब्लॉकेज तो नहीं है, या एक से अधिक जगह पर ये पिचकी हुई तो नहीं है। यदि ऐसी कंडीशन ज़्यादा है तो heart attack आ सकता है, उस कंडीशन में एंजियोप्लास्टी की जाती है। नेक्स्ट पॉइंट आता है कि एंजियोप्लास्टी कैसे की जाती है, हार्ट में छल्ला कैसे डाला जाता है। एंजियोप्लास्टी करने से पहले मरीज के कुछ परीक्षण यानी कुछ जांच किए जाते हैं जिसमें ब्लड टेस्ट किया जाता है, एनेस्थीसिया की जांच की जाती है, सर्जरी से पहले कुछ दवाइयाँ दी जाती हैं। एंजियोप्लास्टी करने से पहले लैब में मरीज के शरीर के हाथ या और पैर की जो धमनी होती है यानी जांघ की नस होती है या हाथ की जो नस होती है उसकी सहायता से एक कैथेटर डाला जाता है और उस कैथेटर के माध्यम से हमारे हार्ट तक पहुंचा जाता है। हार्ट की कोरोनरी धमनी को अच्छे से देखने के लिए एक डाई युक्त इंजेक्शन लगा जाता है, यानी एक कलर डाई होती है जो रंगती हुई जाती है हार्ट को, नसों को, तो वो डाली जाती है जिससे कैमरा अच्छे से देख सके। विशेष कैमरे के उपयोग से हृदय के अंदर के भागों की जांच की जाती है और पता लगाया जाता है कि ब्लॉकेज कहाँ है या धमनी कहाँ से सिकड़ी हुई है। जहाँ पर रुकावट होती है वहाँ पर एक बलून कैथेटर रखा जाता है ताकि फैटिक जो चीज़ें हैं, जो प्लग बन चुका है फैट का, atherosclerosis बन चुका है, उसको क्या किया जाता है, कम किया जाता है, यानी पिचका पिचका के क्या किया जाता है, उस प्लग को कम किया जाता है। इसके बाद में कार्डियोलॉजिस्ट जो डॉक्टर है, गुब्बारे के माध्यम से वहाँ एक स्टेंट यानी छल्ला डाला जाता है, यानी वहाँ रख दिया जाता है और जैसे ही उस गुब्बारे को फुलाया जाता है तो छल्ला भी फैल जाता है। उसके बाद में heart को ब्लड सप्लाई अच्छे से मिलना स्टार्ट हो जाती है। ये एंजियोप्लास्टी मरीज की स्थिति पर निर्भर करता है। कई बार heart में जैसे ही दर्द होता है, पेशेंट इमरजेंसी में हॉस्पिटल आता है तो पहले एंजियोग्राफी की जाती है, जिससे देखा जाता है कि heart में ब्लॉकेज है, तो उसी टाइम में एंजियोप्लास्टी कर दी जाती है और छल्ला डाल दिया जाता है। वो इमरजेंसी है। यदि छोटा मोटा है तो लेजर एंजियोप्लास्टी कर दी जाती है। भारत में एंजियोप्लास्टी करने के लिए एक से डेढ़ लाख रुपए का खर्चा आ जाता है। छोटा हॉस्पिटल होता है थोड़ा कम खर्चा आता है, हाई फाई हॉस्पिटल होता है तो दो से तीन लाख का खर्चा आ जाता है। और डिपेंड करता है कि आपके कितने छल्ले डले हैं, क्योंकि एक से अधिक ब्लॉकेज रहता है तो ज़्यादा छल्ले डलते हैं तो ज़्यादा कॉस्ट हो जाता है, तो इसी पे डिपेंड करता है। तो आप एंजियोग्राफी कराओगे, उसके बाद डॉक्टर आपको बता देगा कितने छल्ले डलना है और किस टाइप के छल्ले आप डलवा रहे हो, कितने रुपए वाला छल्ले डला रहे हो, उसी पे आपकी कॉस्ट डिपेंड होती है। पर मान के चलो एक लाख रुपए से कम एंजियोप्लास्टी कहीं भी नहीं होती। फिर आपके कुछ कमेंट्स आते हैं कि एंजियोप्लास्टी की देखभाल कैसे करें। तो आपातकालीन स्थिति में मरीज को कुछ समय के लिए ज़्यादा हॉस्पिटल में रखा जा सकता है, क्योंकि उसको heart attack दोबारा आने के चांस ज़्यादा होते हैं, इसलिए दो तीन या हफ्ते भर तक एडमिट कर दिया जाता है जब heart में पेन की कंडीशन से हॉस्पिटल आता है। या आप रूटीन चेकअप से आते हो तो उस कंडीशन में आपका एंजियोप्लास्टी की जाती है, तो लगभग आपको एक दिन में छुट्टी दे दी जाती है। यदि आपको एंजियोप्लास्टी करने के बाद में कोई बहुत तेज़ बुखार आ रहा है, बहुत तेज़ दर्द हो रहा है या ऐसी कोई ब्लीडिंग हो रही है जिस साइड पे आपको एंजियोग्राफी की गई थी, तो आपको तुरंत हॉस्पिटल जाके डॉक्टर से मिलना चाहिए। और आपको एक्सरसाइज यानी व्यायाम करना ज़रूरी है, हल्का फुल्का, बहुत हैवी एक्सरसाइज नहीं करना, आपको हल्का फुल्का रेगुलर एक्सरसाइज करना है जिससे heart attack आने के चांस कम हो जाते हैं। मैं हूं मिस्टर श्याम और ऐसे ही मेडिकल नॉलेज से रिलेटेड वीडियो मैं बनाता रहता हूं, तो आपको मेरा ये वीडियो पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much.